असलाम अलीकूम, वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल, इन दिस वीडियो वी आर गोई दिसकूस चेप्टर सैवन, फ्राम्जालोजी बाई मिलर एंड हारले, इस अबाउट एनिमल टेक्सोनोमी, फॉलाज़ोनी एंड आर्गनाइजेशन, सबसे पहले देखें कि जो हैं, उनकी अबिलिटी है कम्यूनिकेट करने की, कम्यूनिकेट कैसे करते हैं वो, लेंगविज की हेल्प से, ठीक है, लेंगविज हमारी मदद करती है, हम किसी चीज को इनकोड कर सकें, यानि अंडरस्टेंड कर सकें, इसके इलावा, लेंगविज हमारी हेल्प करती है, कि हम किसी चीज को classify कर सके into different categories अब देखें 1 million animal species हैं उनके लिए भी कोई specific naming system होना चाहिए ना जिसकी help से हम उनको classify कर सकें तो जो naming system है उसके कुछ characters भी होने चाहिए specific उसमें सबसे पहला character है order यानि naming system में ordering होनी चाहिए जो family level है उसको specific नाम देना चाहिए जो genus का level है उसका specific नाम होना चाहिए ठीक है तांके एक order में सारे हमारे पास results आ जाएं सारे जो organisms की classification है ना जो classification के levels है सारे उनका specific name हो ठीक है तांके एक sequence create हो जाए second क्या होना चाहिए relationships that arise from evolutionary processes यानि हमने relationship जो है उनको किस की base पे लेना है evolution की base यानि evolutionary जब वो relationship है जो उनका उसको हमने study करना है कि जब evolution हो रही थी तो organism का अपस में क्या relation था यानि ancestor same है different है ये सारी चीज़ों की base पे relationships होने चाहिए अब हमारे पास एक ओर टर्म है systematics systematics क्या है कि इसमें हम study करते हैं kind and diversity of organisms यानि कितनी तरह के organisms present है and the evolutionary relationship among them और उनके दिर्मियान evolutionary relationship कैसा है ये दो बाते हम systematics में study करते हैं उसके बाद हमारे पास एक ओर टर्म है what is taxonomy taxonomy होता है basically classification of organisms इसमें हम organisms को classify करते हैं next एक टर्म है what is phylogeny phylogeny क्या होता है कि इसमें हम study करते है evolutionary relationship evolutionary history of group of organisms अब यहां पर आपको एक बात समझ आ गई होगी कि जो systematics है वो combination है दो जीज़ों का taxonomy and phylogeny systematics में हम diversity को भी देखते हैं इसके साथ साथ हम systematics में evolutionary relationships को भी study करते हैं अच्छा अब हम बात करेंगे टेक्सानोमिक hierarchy की सबसे पहले कार्स linear ने इस चीज़ को notice किया ठीक है उसने develop किया एक specific system जिसको अब हम जानते हैं bionomial system यानि एक individual के दो नाम होते हैं ठीक है अभी इसको हम detail में देखेंगे अब इस classification के recording क्या था कि जो different species हैं उनको group किया जाता है broader categories में और उनकी तिरम्यान जो character similar है ना उनकी base पे हम उनको different categories में place कर देते हैं उसके बाद हमारे पास एक ओर term है taxon taxon क्या होता है हम animals को ऐसे animals को जो share करते हैं particular set of characteristics उनको हम एक group में combine कर देते हैं taxon is actually grouping of animals that share a particular set of characteristics forms and assemblage अब example से आपको better understanding हो जाएगी for example housefly मुस्का डुमेस्टिका आपको पता है हमें देखते ही पता चल जाता है कि यह housefly है यह यह उसके characters इतने specific हैं लेकिन housefly जो है ना वो कुछ characters share करती है other flies के साथ for example single winged character order diptra से ब्लांग करती है ना houseflies ठीक है और जो all true flies होती है उनमें single pair of wings present होते हैं अच्छा अब इस character की base पे हम कहते हैं कि all true flies एक taxon बनाती है अब जो true flies है यह बाकी जो members है जैसे butterflies है बीज है बीज है बीटल्स है उनके साथ भी कुछ character share करती है तो क्योंके यह सारे class insecta में आते हैं ना तो इन animals को हम कहते हैं कि यह उन्हें एक और specific taxon बना लिया यह सारे insects हैं अब आपको समझ आ गई होगी taxon क्या होता है grouping of animals on the basis of shared set of characteristics अच्छा अब हमने देखने है classification के level सबसे पहले हमारे पस kingdom level है जैसे plant kingdom next हमारे पस phylum की category आ जाती है then class है class के बाद order है order के बाद family family के बाद genus और basic जो unit है taxonomy का classification का वो है species species मिलके general बना लेते हैं ठीक है general मिलके families बनाते है families मिलके order बनाएंगी और order मिलके class बनाएंगे classes मिलके phylum बनाती है ठीक है यह हमारी step by step categories चलती रहती है अच्छा अब हमने बात किनी है grouping की grouping जो है वो reflect करती है evolutionary relationships कैसे देखें जो traditional taxonomy थी ना उसमें क्या होता था traditional taxonomy में के morphology की base पे हमने classify कर दिया यानि यह देखने में individuals एक जैसे लग रहे हैं तो यह same group से belong करते हैं अब हमें पता चला है कि जो morphological similarity है ना वो genes में भी present होती है ठीक है अगर genes similar होगी तो morphology similar होगी इसलिए हम यह कह सकते हैं कि जो lineage की classification है ना वो evolutionary relationship को भी किसी हाथ तक explain कर रही है क्योंकि जो lineage की classification है वो किस चीज़ पे base कर रही है वो morphology पे अब next हमारे पास है limitations जो lineage की hierarchy है उसकी limitations क्या है अब देखें species को तो हमने कह लिया characters की base पे हमने एक species identify कर ली ठीक है लेकिन species level से जो above level है जैसे जीनस का level है तो हमें यह नहीं पता कि कौन से particular characters मिल के एक taxon बनाएंगे ठीक है इसके इसके इलावा हमें यह नहीं पता कि family कैसे बनती है हम simply कहा देते हैं general को मिला कि हमने family बिना दी लेकिन यह कोई specific criteria नहीं है इसके इलावा देखें cat family है उसकी 36 species है और एक grown beetle की family है उसकी 40,000 species है तो हमारे पस ऐसा कोई पेमाना नहीं है जिसकी help से हम judge कर सकें evolutionary relationship बनाने में as compared to ancestral characters इनको हम next ना detail में भी देखेंगे अब जो traditional classification थी ना उसमें recently derived character और ancestral characters को ना कोई importance नहीं दी गई थी इसी वज़ा से वो evolutionary relationship को explain नहीं कर सकते थे next हमारे पास जो topic है वो है nomenclature nomenclature basically होता क्या है कि एक species को specific नाम देना ठीक है एक individual को specific नाम देना लेकिन common name भी तो है ना तो फिर specific scientific name ही क्यों तो common names की two problems है एक तो देखें एक country में जैसे हम उर्दू में कहते हैं जो sparrow है उसको हम कहते हैं CDI ठीक है लेकिन अगर हम USA की बात करें तो वहाँ पे sparrow बोला जाएगा ठीक है यानि ये vary करते हैं country to country और इसके इलावा ये जो है ना species level उससे higher जो टेक्सानोमिक केटेगरीज है ना उनके लिए हैं जैसे चिडिया की बहुत सब्सक्राइब की बात करते हैं कि ये चिडिया है यानि species level से जो अबाव टेक्सानोमिक level हैं हम उनकी बात करते हैं common names उनको बता रहे हैं ठीक है वो specific species को नहीं बता रहे हैं अच्छा अब nomenclature है क्या distinctive name देना है हर species को ये universal होगा और ये indicate करेगा level of classification यानि हमें पता चाल जाएगा कि ये किस level की बात हो रही है species के लिए नाम different होगा family के लिए नाम different होगा हम एक नजर में देख सकते हैं कि ये कौन से taxonomic level की बात हो रही है अच्छा अब दो animals का एक ही नाम नहीं हो सकता हर animal का सिर्फ एक नाम होगा ठीक है जो international code of zoological nomenclature जो है वो इस चीज़ को verify करेगा अच्छा अब हमने start में बात की थी कि जो linious का system है वो binomial है यानि एक species के दो नाम है एक individual के दो नाम है एक specific name है ठीक है और एक generic name है अब जो generic name है वो capital letter से start होगा और जो species epithet है वो lower case letter से start होगा ठीक है और इसको यहां तो हम italic करते हैं यहां फिर underline करते हैं जैसे homo sapiens इसको अगर हम writing में लिखेंगे तो underline करेंगे लेकिन अगर हम इसको type कर रहे हैं तो italic कर सकते हैं writing में इसको italicize नहीं करना next जो हमारा topic है वो है molecular approaches to animal systematics अब देखें हमने पहले भी बात की कि वो individuals जिन में morphological similarity होगी तो इसका मतलब है कि उनकी genes में भी similarity है तो अभी भी यही बात repeat हो रही है कि animals जो related होते हैं ना उनकी gene products यानि के proteins और genes वो भी related होती हैं यानि similar होती हैं और related animals का जो DNA होता है वो भी common ancestor से आता है genes and proteins of related animals are more similar than genes and proteins from distant tree related animals यानि जो closely related animals होंगे इसका मतलब है कि उनका ancestor सेम है क्योंकि उनकी genes और proteins सेम हैं next हम बात करते हैं mitochondrial DNA की जो के molecular studies में बहुत ज्यादा important होता है अच्छा mitochondria ही क्यों इसके हमारे पास कुछ reasons है सबसे पहली तो ये है कि mitochondria का अपना genetic system होता है यानि उसका अपना DNA होता है और वो cytoplasm से आता है mother के cytoplasm से और basically हम ना mitochondria का जो DNA होता है eternal lineage को trace करने के लिए study करते हैं क्योंके mitochondrial DNA कहां से आता है mother से अच्छा अब ये हमारे पास classification की आगी headings, domains and kingdoms ये आपको पता हाइस्ट level है classification का अच्छा अब हमारे पास ना एक specific molecule है अभी तो हमने mitochondrial DNA की बात की ना इसके इलावा भी हमारे पास एक molecule है जो के है ribosomal RNA अब ribosomal RNA ऐसा RNA है जो early life में evolve हुआ था और तब से अब तक इसमें बहुत minor changes आई हैं यानि कह लें के ये resist करता है change को और इसका जो function है ना ribosomal RNA किसमें help करता है ribosomal synthesis में ठीक है इसका जो function है वो भी almost universal है अच्छा अब मैंने एक बात की कि जो ribosomal RNA है उसमें change बहुत slow आया है यानि वो resist करता है mutation को resist करता है change को इस चीज़ को हम क्या कहते है evolutionary conservation evolutionary conservation क्या है कि less susceptibility to mutation और इसका मतलब ये भी है कि जो closely related organisms है ना उनका similar ribosomal RNA होगा जो distant related है उनका कम similar होगा ठीक है क्योंके उनके ancestor सेम नहीं है next हमारे पास है molecular systematics अब हम इसको study कैसे करते हैं for example देखें हमारे पास दो organism है इनका हमने ले लिया ribosomal RNA दोनों का ठीक है अब ribosomal RNA लेके हमने जो उनकी basis हैं जो sequence है basis की हम उसको compare करते हैं ठीक है हम देखते है position 1 पे A जो है वो present है ठीक है उसके position 2 पे हमारे पास G present है दूसरे में भी हम इसी तरह देखें कि either position 1 पे A base है के नहीं ठीक है यानि हम compare कर रहे होते हैं इनको किस number पे कौन सी base present है जहां पे difference आया इसका मतलब है कि यहां पे mutation हुई यहां पे change आया इस सारे data को हम enter करते हैं computer programs में और evolutionary relationships बनाते हैं ठीक है उसके बाद हम बताते हैं कि यह किस category में fall होंगे यह organisms अब जो studies है ribosomal RNA की उन्होंने यह बताया है कि जो life है वो share करती है common ancestor और three major evolutionary lineages है जिनको अब हम study करेंगे first one is you bacteria जिसमें आते है true bacteria ठीक है यह most abundant है 70 phylum level lineages है यानि इनके 70 phyla है इनमें से 7 phyla जो है वो human pathogen है और यहां पर यह एक बात है कि जो root है ना ribosomal RNA की उसकी दो branches है एक हमारे पास है you bacteria और एक you carrier ठीक है और archaea यह एक branch share करते हैं दोनों और जो separate branch है वो you bacteria है अब archaea की बात करें तो microbes यह भी microorganism है ठीक है लेकिन bacteria से different है और इनको हम ancient bacteria भी कहते है यह basically ना extreme conditions में रहते हैं ठीक है और इनके कुछ characters you carrier से ज़्यादा मिलते है as compared to bacteria ठीक है specifically chromatin का structure और regulation of gene function इसके इलावा cell wall structure अच्छा यह extremophiles होते हैं यह extreme conditions में रहते हैं जैसे आपने tech polymerase का सुना होगा जो thermos aquaticus bacteria से लिया जाता है ठीक है जो के hot springs में रहता है यू केरिया की बात करें तो यू केरिया हमारे पास आजाते हैं multi cellular complex organisms ठीक है जिसमें division of labor होती है compartmentalized cell होते हैं यानि compartments बने होते हैं mitochondria यहाँ पे हैं यह जैसे cell है mitochondria इदर है nucleus इदर है nuclear membrane जो है वो separate कर देती है transcription and translation को इन में आपको पता है transcription जो है nucleus में होगी translation साइटोप्लास में होगी mitochondrial and chloroplast membranes जो हैं वो compartmentalized करती है energy processing को यानि वहाँ पे energy senses हो रही होती है true multicellularity evolution of tissues organs organ systems सिरफ you के अरिया में present हैं ठीक है यह देखें यह हमारे पास है life का common origin ठीक है इसमें एक यू बेक्टेरिया है फिर आर्किया की डोमेन है and then यू केरिया next हमारे पास है animal systematics की जो approaches है इनको हम इन्शाला next lecture में detail से study करेंगे so stay connected and thank you very much good luck